हेलो ये दूसरा वीडियो है हमारे सीरीज़ में लेक्चर टू जिसमें हम लोग फाइनेंशियल टर्म्स को देखेंगे और बैंकिंग जो daily day to day banking में क्या चेंजेस आ रहे हैं और नहीं आ रहे हैं, खासकर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। तो खासकर हम लोग का मोटो ये रहता है कि जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आते हैं, कीवर्ड आते हैं, फुल फॉर्म आते हैं या कुछ फैक्ट आते हैं, उनको देखना, ठीक है। तो ये जो आज का लेक्चर है वो चार और पाँच मार्च के ऊपर बेस्ड है ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। नीचे में आपको डेट वगैरह भी मिलेगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे कल हमने एस बी आई कार्ड के बारे में बात किया था थोड़ा बहुत, जो पेपर में क्वेश्चन बन सकता है आपके बैंकिंग के पेपर में। तो यहाँ पे भी अगर ये देखना है कि आईपीओ को दोबारा तक, तो ये आईपीओ को हमने कल डिस्कस किया था क्या होता है ना, ये किसी काम का नहीं हमारे यहाँ पर। एनएससी, एनएससी का मतलब यहाँ पे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, फुल फॉर्म याद रखिएगा, पेपर में कभी कभी दे सकते हैं। जैसे बीएससी है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, उस तरह से एनएक्सी, एनएससी भी है। और निफ्टी फिफ्टी आप सुनते हो काफ़ी, वो इससे रिलेट करते हैं ना। ये किसी काम का नहीं हमारे लिए यहाँ पर, ये सब भी किसी काम का नहीं है। हाँ, ये काम का हो सकता है, ये ये इम्पोर्टेंट है ना, पेपर के लिए एक, एक इम्पोर्टेंट चीज़ बन सकता है कि एस बी आई कार्ड को I P O के जरिए लगभग दस हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए जुटाने की उम्मीद है, ठीक है। तो उनका अपना टारगेट कितना है, दस हज़ार तीन सौ पचपन, उतना ही उठाएंगे भी। उसके बाद में ये कितने एंकर इन्वेस्टर थे तो वो जानना नहीं। हाँ, एंकर इन्वेस्टर क्या थे हमने ये कल डिस्कस किया है। पात्र संस्था ये छोड़ दीजिए, ये इंग्लिश पर क्यू आई बी है ना, ये फुल फॉर्म दो तीन बार पूछा भी जा चुका है, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बॉरोअर, ठीक है, ये फुल फॉर्म याद रखिएगा। तो इस पूरे नोट से अपने को दो चीज़ काम का मिलता है, एक एन एस सी का फुल फॉर्म और एक क्यू आई बी का full form, qualified institutional borrower. अब क्यू आई बी क्या होते हैं, ये बड़ी बड़ी कंपनी जो होती है जैसे म्यूचुअल फंड वगैरह ये हो गई, ये डायरेक्ट अपनी किसी कंपनी में पैसा लगाती है ज़्यादा बल्क में, तो उनको हम क्यू आई बी बोलते हैं। इतना ही पेपर के लिए इतना ही जान के रखना है, कुछ नहीं, इंटरव्यू वगैरह जब होगा तो आप डिटेल में इसके बारे में पढ़ सकते हैं। <coughs> सॉरी, चलिए इसमें देखते हैं कुछ काम का मिलता है तो। S B I board approve rupees twenty thousand crore RCom insolvency, ठीक है। इसमें देखते हैं कुछ काम का क्या मिलता है। आपको पता ही होगा जो रिलायंस कम्युनिकेशन है वो बैंकरप्ट हो गई एक तरीके से ना, उसने अपना को दिवालिया कर दिया। जो रिलायंस स्मार्टफोन हुआ करता था, उनकी इंटरनेट सर्विस हुआ करती थी रिलायंस कम्युनिकेशन प्रॉपर, तेईस हज़ार करोड़ का लगभग कुछ उनका बकाया होगा। तो यहाँ से अपन उतना डिस्कशन नहीं करेंगे कितना है कितना, पूछते नहीं है ना, ऐसा नेगेटिव काइंड ऑफ ये चीज़ है तो ये पेपर में बहुत कम उठाते हैं। यहाँ से जो काम का चीज़ है वो ये देखना है कि एक कंपनी इन्वॉल्व है जिसका नाम है यूवी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है ना, यूवी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। अब बस फैक्ट को याद रखेंगे, आप एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा।
अब यहाँ पे यूवी एसेट कंपनी ने, लेकिन ये ए आर सी अपने को समझ लेना, ये बहुत ही काम का है, ठीक है। A R C asset reconstruction company, full form एक फिर से हमारा फुल फॉर्म बन गया। अच्छा, ऐसे बहुत बार आप पेपर में देखते होंगे फुल फॉर्म कैसे देते हैं, एसेट ब्लैंक और कंपनी लिख देंगे, है ना, ऊपर लिख देंगे ए आर सी है, तो आर स्टैंड फॉर क्या है ना, तो कुछ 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 भी आ सकता है, चार ऑप्शन पांच ऑप्शन दे देंगे, कंफ्यूज भी बहुत कंफ्यूजन कंफ्यूजिंग होता है वो। याद रखें एसेट रिकंस्ट्रक्शन सिंपल वर्ड में समझते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल, मान लीजिए किसी बैंक ने किसी एक व्यक्ति को एक लोन दिया, कार लोन दिया, ठीक है, दस लाख रुपए का लोन दिया। अब हो क्या रहा है कि उस व्यक्ति ने उसको डिफ़ॉल्ट कर दिया, मतलब अब वो लोन नहीं चुका रहा है या वो लोन नहीं चुका पाएगा, उसने मना कर दिया। वो बोलता है आप मेरी गाड़ी को ले जाओ। हो सकता है मान लीजिए उसने एक दो साल लोन चुकाया हो, सपोज फॉर केस दो लाख रुपए बैंक को वापस कर दियो, आठ लाख रुपए और देने को बचे हो। तो बैंक क्या करेगी, बैंक उसी गाड़ी जब्त करके ले आएगी। आपने मूवीज़ में काफ़ी देखा होगा, बैंक कार उठा के ले आती है। लेकिन ऐसा आप देखोगे कि बैंकर्स नहीं ले जाते, बैंक नहीं ले जाती। बैंक क्या करती है, बैंक किसी को टेंडर दे देती है कि भाई आपको ये सब चीज़ पिकअप करना है। अब यहाँ पे जो रोल आता है एआरसी का, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का, जो मेरा बकाया है वो आठ लाख रुपए का है। अब जो कार है उसकी भी कुछ ना कुछ आज की डेट में वैल्यू होगी। तो बैंक क्या करेगी, बैंक ऐसा थोड़ी है कि उस कार को ला करके अपने दरवाजे पर लगा देगी, ये फोर सेल लिख करके बैठ जाएगी। अब बैंकर एक खड़े रहेंगे, सर ये कार ले लीजिए, ऐसा तो होगा नहीं, है ना। तो कुछ ना कुछ तो उसका क्विक सॉल्यूशन करना पड़ेगा। तो वो क्या करेंगी बैंक, बैंक उस कार को ऐसे एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को सेल कर देगी। वो क्या करेगी, वो बिड करेगी, वो बोलेगी कि भाई टोटल बकाया आठ लाख रुपए का है, हम आपको सात लाख सत्तर हज़ार रुपये देते हैं या साढ़े सात लाख रुपए देते हैं, कुछ ऐसा देते हैं, आप ले लो, आप निकलो। तो बैंक का भी क्या, बैंक को पैसे से मतलब, बैंक को कार से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वो कार बिकना चाहिए। आपको बैंक का तो बैठ के सेल्समैन बन के बेचेगा नहीं। तो हमने एआरसी को दे दिया, एआरसी उसका जो करे, उसको अच्छा डेंटिंग पेंटिंग करा के दस लाख में बेचे, अपने को मतलब अपने को सात लाख सत्तर हज़ार सात लाख पचास हज़ार जो भी वैल्यू आया वो मिल गया, हमारा टेंशन खत्म, वो उसको बेचते हैं। उसी तरीके से यहाँ भी क्या है कि यूवी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के साथ में यहाँ पे टाई अप है और चौदह हज़ार सात सौ करोड़ कर में आप देखो, ठीक है। तो ये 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 सब क्या चीज़ है ना, ऐसा चीज़ पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है, सब पेपर में नहीं पूछते हैं ये सब, ए आर से पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। ये सब छोड़ देना, कोई टेंशन की बात नहीं, पेपर में ऐसा कुछ नहीं पूछते, ठीक है। जो काम का है केवल हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और यहाँ से पेपर के लिए कुछ काम का नहीं किया, ठीक है। ऐसे ही पुरानी न्यूज़ आता रहेगा, देखते रहेंगे इसको। ए आर सी याद रखना है यहाँ से केवल।
Supreme court allows trade in crypto currency quashes R ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से तो आपको एक दो क्वेश्चन निकल जाएगा और ये इतना पॉपुलर टॉपिक है कि हर कोई जानता होगा। तो पहला हमारा जो एक क्वेश्चन बनता है कि क्रिप्टो करेंसी क्या होती है, ठीक है। क्रिप्टो करेंसी एक ऐसा एक करेंसी का फॉर्म है ना जो कि आज की डेट में उसका कोई रेगुलेटर नहीं है। सिंपल वर्ड्स में बोला जाए, जैसे हमारे यहाँ जो करेंसी हम यूज़ करते हैं रुपए, या यूएसए में डॉलर चलती है, या हर एक कंट्री में कुछ ना कुछ करेंसी चलता है, उसका एक रेगुलेटर होता है, उसको कोई ना कोई मॉनिटर करता कर रहा होता है, वो कितना है मार्केट में, कितना फ्लो कर रहा है, कितना मूव कर रहा है, कितना अमाउंट है उस करेंसी का, क्या उसका वैल्यूएशन है, ये एक कंट्रोलर डिसाइड करता है। जो हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ हमारी आरबीआई है। यूएसए में क्या है, तो यूएसए फेडरल रिजर्व है जो इन सब चीज़ों को देखती है। पर क्रिप्टो करेंसी जिसका एक कॉमन एग्जांपल बिटकॉइन है, इसका कोई रेगुलेटर ही नहीं है। कैसे बढ़ रहा है, घट रहा है, कितना मात्रा में बिटकॉइन मार्केट में है, क्या ट्रेड कर रहे हैं, कहाँ परचेस कर रहे हैं, कोई रेगुलेटर नहीं, कोई बता नहीं सकता कितना है कितना नहीं। अब बिटकॉइन होता क्या है, इसका बहुत छोटा सा एग्जाम्पल आप ले सकते हैं कि एक करेंसी का ही कन्वर्टेड फॉर्म है, ठीक है। मतलब आप अपने रुपए को दे करके एक ऐसा कॉइन परचेस कर लो। जैसे ए, ए, एक एग्जांपल ले लेते हैं इसका। जैसे आप बहुत सारे आपने देखा होगा कुछ कुछ चाय दुकान ऐसे होते हैं काफ़ी फेमस हो जाते हैं, पॉपुलर हो जाते हैं, लोगों की लाइन लगी होती है, पचासों पचास लोग। तो आप देखते होंगे वहाँ पे क्या होता है ना, टोकन सिस्टम कर देते हैं वो लोग, टोकन कैरम की गोटी की तरह, बहुत कॉमन एग्जांपल दे रहे हैं, कैरम की गोटी की तरह आपने कभी ना कभी लिया ही होगा। आप जाओ दुकान पर, आप वहाँ पे दस रुपये की चाय है, आप दस रुपये किसी अलग काउंटर पे दोगे, वो क्या करेगा, वो आपको एक टोकन दे देगा। अब वो टोकन को ले जाके आप जो चाय देने वाला व्यक्ति है, वेंडर है, आप उसको दे दोगे, मतलब उसी अपने होटल के अंदर में ही आपने उसको दे दिया, वो आपको चाय दे देगा। आपने, आपने फाइनल जो चीज़ परचेज किया वो किस पे परचेज किया, आपने टोकन से परचेज किया, आपने उसको पैसे नहीं दिए। हाँ, हालाँकि पैसे आपने पहले दे दिए थे। तो वो एक तरीके का इंटरनल करेंसी है जो आपने एक्सचेंज करके लिया, जो उसको एक्सेप्टेबल था। उसी तरीके से बिटकॉइन भी इंटरनेट का एक करेंसी है, ठीक है, जो आप अपने पैसे दे करके एक्सचेंज करते हैं, अब वो पूरे इंटरनेट पर हर जगह पे एक्सेप्टेबल है, ठीक है। अब क्या है, क्योंकि आपने अपनी करेंसी को कन्वर्ट करा के दूसरे करेंसी में कर लिया जो दूसरों को एक्सेप्टेबल है, लेकिन उससे कोई रेगुलेटर नहीं है, है ना, कौन उसको देख रहा है, उसका मॉनिटरिंग कोई नहीं कर सकता है। अब क्या हो गया, ऐसा हुआ, इसी कारण से ये जो क्रिप्टो करेंसी है बिटकॉइन इतना पॉपुलर हो गया, कोई इसको मॉनिटर ही नहीं कर रहा है कि ये पैसा कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं आ रहा है। तो जो ब्लैक वर्ल्ड है, आप समझ सकते हो ब्लैक वर्ल्ड कहने का मतलब क्या हुआ, जहाँ पे गलत चीज़ें बिकती हैं, गन्स बिकते हैं, ड्रग्स बिकती हैं, उनके लिए बहुत आसान हो गया बिटकॉइन में चीज़ों को खरीदना और बेचना।
तो उन्होंने इसको काफ़ी पॉपुलराइज कर दिया, खासकर ड्रग डीलर्स, गन वाले भी, गन जो गन पेडलर्स, ऐसे जो भी आप समझ लो, आप समझ गए होंगे मेरे हिसाब से। तो उनके बीच में काफ़ी पॉपुलर हो, क्योंकि ये ट्रेसेबल ही नहीं है, कोई मॉनिटरिंग ही इसका नहीं कर रहा है। और धीरे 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 ये इतना पॉपुलर हो गया कि आज एक बिटकॉइन की जो कीमत है, जो आज के चार तारीख के या उसके आसपास के डेट की, वो एक के लिए आपको आठ हज़ार आठ सौ पंद्रह डॉलर देने पड़ेंगे। तो आप समझ सकते हैं ना, आप इसको और डिटेल, अच्छा मेरा एक वीडियो होगा, आप, आप जाओगे ना पहले थोड़ा सा पिछले जाओगे, शायद दस पंद्रह वीडियो पहले, तो आपको बिटकॉइन के ऊपर एक वीडियो मिलेगा, उसको भी देखना। और यूट्यूब पे बहुत से चैनल जिन्होंने वीडियो बनाया है, बहुत काम का है। पेपर में ये क्वेश्चन आ भी चुका है, ऐसे में भी आ चुका है बिटकॉइन के ऊपर लिखने को, है ना। IBPS PO के मेंस में शायद 2017 वाले में ये आपको डायरेक्ट क्वेश्चन था क्रिप्टो करेंसी के ऊपर में ऐसे, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है ना कि आज के जो करेंसी के पैटर्न को ये पूरा चेंज कर देगा, है ना। तो अब अब हमने चीज़ चीज़ काफ़ी समझ ली। अब हम लोग यहाँ से केवल क्वेश्चन उठाएंगे ना, क्या क्या क्वेश्चन हमारा बन सकता है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, क्रिप्टो करेंसी क्या है, ठीक है। तो बिटकॉइन एक तरीके का क्रिप्टो करेंसी है, मेरा दूसरा क्वेश्चन ये आएगा। इंडिया में सुप्रीम कोर्ट ने इसको एक तरीके से लीगलाइज किया कि हाँ भाई बिटकॉइन में आप बिजनेस कर सकते हो या आप खरीद बिक्री कर सकते हो, चलेगा। ये फैक्ट, ये जो डेटा ये चेंज होता रहता है, तो हो सकता है इंटरव्यू के पहले जाएं तो आप एक बार देख लीजिएगा कि क्या वैल्यू चल रहा है। मजाक मजाक में कहीं क्वेश्चन आ गया तो वो काफ़ी अच्छा इंप्रेशन देगा आपके लिए, ठीक है। आरबीआई ने मना कर दिया था, है ना। आरबीआई बोली कि हम ये नहीं कर पाएंगे, हमारे यहाँ पर बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। पर आ, सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ करा है। अच्छा, ये जो टेक्नोलॉजी जिस पे ये काम करता है ना, उसको कहते हैं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं होगा भी यहाँ पर, नहीं होगा तो आप दिमाग में रखिएगा, है ना। ब्लॉकचेन प्रॉपर पूछ देंगे पेपर में कि क्रिप्टो करेंसी जो है वो किस पैटर्न पे काम करती है, टेक्नोलॉजी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, ठीक है। अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इतना समय तो छोटे छोटे वीडियो में देना बड़ा मुश्किल है ना। नेक्स्ट है, अच्छा ये डेट देखिए चार तीन दो हज़ार बीस का है, है ना, एक महीने डेढ़ महीने पहले का ये कंटेंट है। हमने वहाँ से शुरू किया, हम धीरे धीरे आज तक भी आ जाएंगे। Corona virus outbreak, US Fed का ट्रेड बाय, जो फेडरल रिजर्व हमने बोला आपको अभी 50 basis point, RBI ready to take action. अब कहने का मतलब क्या है कि अभी तो डेढ़ महीने बाद आज आप जानते हैं कोरोना की स्थिति क्या है यूएसए में और इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में, लेकिन ये डेढ़ महीने पहले इतना कुछ नहीं था, तब भी जाकर के यूएस फेडरल रिजर्व जो है उन्होंने अपने जो बेसिक जो पॉलिसी रेट है उसको 50 बेसिस पॉइंट से कट किया। अब क्या है, जैसे हम आज देख रहे हैं ना, आज तो काफ़ी ज़्यादा रेपो वगैरह डाउन कर दिया गया है, तो ये उन्होंने भी डेढ़ महीने पहले ये चीज़ किया था। तो जो दो तीन क्वेश्चन जो यहाँ से निकल के एक आ सकता है कि यूएसए में जो कंट्रोलिंग बॉडी है, जैसे हमारा आरबीआई, वो वहाँ कौन है, USF, US Federal Reserve. Important question है, ठीक है, कॉमन नॉलेज के लिए भी काम का है।
अच्छा, ये लिखते हैं कि 11 साल में पहली बार ऐसा होता है। 11 साल पहले ऐसा क्या हुआ था, यूएस हाउसिंग क्राइसिस जो हुआ था उसमें ऐसा एक स्टेप लिया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा कब कब इतना मेजर चेंजेस किया गया था, तो 2008 के समय पर जो लेमन ब्रदर का कोलैप्स हुआ था तो उस समय एक स्टेप लिया गया था, और एक कोरोना क्राइसिस के समय स्टेप लिया गया। आपको एग्जाम्पल में, अच्छा अच्छा यहाँ लिखा भी गया, सॉरी, दिसंबर 2008 में ना उन्होंने 75 बेसिस पर कट किया था और अभी 50। तो इसके पहले ये कह रहे हैं कि 25-20 इतना ही कट करते थे हमेशा, ठीक है। और कोई काम का क्वेश्चन यहाँ नहीं है। अच्छा, RBI receive rupees one point seven one trillion in third L T R O conducted for twenty five thousand crore. ये इम्पोर्टेंट फिगर है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट फिगर है। ये इम्पोर्टेंट फिगर नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। ये टर्म ही नहीं, मेरे को एक मार्क्स का क्वेश्चन दिखता है, ठीक है। एल टी आर ओ, ठीक है, इसका फुल फॉर्म जो होगा आपको लॉन्ग टर्म रेपो अप्रोशन होगा, है ना। यहाँ कहीं लिखा गया है क्या? नहीं लिखा है, ठीक है। आप फुल फॉर्म लिख, अच्छा सॉरी यहाँ लिखा हुआ है लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एक मार्क्स है फिक्स। एक एमसीक्यू में किसी न किसी में तो आएगा ही आएगा, चाहे क्लर्क में आए, चाहे पीओ में आए, चाहे आईबीपीएस में आ जाए, ये आएगा ही आएगा कि एल टी आर ओ क्या है, क्योंकि ये ज़्यादा कॉमन नहीं है, ठीक है। और आरबीआई से डायरेक्ट जुड़ा हुआ और बैंक से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, तो ये पेपर में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग R T L T R O पे ही फोकस करते हैं। तो ये फिगर जो आप एक आपने याद रख लिया, बस याद रखिएगा one seven one nine six five crore, ये फिगर दिमाग में रखना है, पेपर में कभी भी साल दो साल में अपीयर कर सकता है, हल्के सा, है ना। ये सब बिड विड कितना बिड लगा ये छोड़ दीजिए। अब एल टी आर ओ बस समझ लेते क्या है। देखिए अभी हम एक फिनेंशियल क्राइसिस में गुजर रहे हैं, ठीक है। हालांकि ये डेढ़ महीने पहले कंटेंट है, पर कहीं ना कहीं वो तो चीज़ उस समय से ही शुरू हो गया था। Long term repo, repo operation को समझते हैं। हमने कल के वीडियो में भी रेपो के बारे में ज़रा सा बात किया था। रेपो क्या होता है ना, रेपो को हम कहते हैं रीपर्चेज एग्रीमेंट, ठीक है, या ऑर्डर्स, इस तरीके से। होता क्या है, जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी है उसके अंदर जो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी LAF, ये सब चीज़ को आप लिखते रहेंगे ना तो बाद में आप नेट पे सर्च करिएगा तो ये चीज़ बहुत क्लियर हो जाएगा। बस हम आपको बता देते हैं क्या क्या पढ़ना है। तो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी के तहत उनकी एक फैसिलिटी होती है जिसको कहते हैं लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। लिक्विडिटी का मतलब मार्केट में कितना कैश होगा, मार्केट में कैश फ्लो को हम लिक्विडिटी कहते हैं, ठीक है। उसके तहत वो एक रेपो का यूज करते हैं, आर ई पी ओ, जिसको हम लोग बार बार repo rate, reverse repo rate बोलते हैं, लोग बहुत कंफ्यूज करते हैं। रेपो में होता क्या है कि बैंक्स को, जो हमारी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है, जैसे स्टेट बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है या अदर बैंक्स हैं, इनको शॉर्ट टर्म अगर बोरोइंग की आवश्यकता पड़ती है तो वो क्या करते हैं, वो RBI reserve bank of India से वो पैसा लेते हैं। मान लो दस बीस हज़ार करोड़ जो भी पड़ता हो, एग्जाम्पल ले लो बस।
वो आरबीआई से लेंड करते हैं। ये लेंडिंग कितनी होती है, दस दिन पंद्रह दिन, मतलब लगभग चौदह दिनों के भीतर की ही लेंडिंग होती है। चौदह दिनों में वापस करते रहते हैं या उससे ज़्यादा भी जाएगा जाएगा, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट रहते हैं, लेकिन एग्जाम्पल बस समझो आप। लेकिन ये जो भी लेंडिंग होता है ना, ये एक कोलेट्रल के थ्रू होता है, ठीक है। कोलेट्रल का मतलब क्या हुआ, हम लोग कुछ भी गिरवी रखते हैं। अब बैंक्स के पास में क्या होता है, बैंक के पास में जो भी हम डिपॉजिट करते हैं पैसा, जो भी कंज्यूमर डिपॉजिट करते हैं, कस्टमर डिपॉजिट करते हैं, बैंक उन पैसे को कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करती है। उनका सबसे एक फेवरेट इन्वेस्टमेंट होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ट्रेजरी बिल्स या गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी बॉन्ड अगर लाया गया तो, जिसे हम उसको ज़्यादा बोलते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी। वो क्या होती है, गवर्नमेंट द्वारा समय समय पर कुछ जो रिक्वायरमेंट होता है उनके पैसे का, वो गवर्नमेंट बैंक से लेती है और उनको एक बॉन्ड पकड़ाती है। उसमें कुछ इंटरेस्ट लिंक रहता है कि चार परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट जो भी हम इंटरेस्ट देंगे, आप ये पैसे को यहाँ दे दो, ठीक है। तो वो जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी, वो तो एक गवर्नमेंट द्वारा ऑथराइज एक बॉन्ड होता है जो कि अपने में एक वैल्यू रखता है। उन्होंने सौ करोड़ का ले तो सौ करोड़ का वैल्यू रखता है। तो रेपो के तहत क्या होता है, बैंक्स जो है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी आरबीआई को पकड़ाती है और आरबीआई उस गवर्नमेंट सिक्योरिटी के बराबर या जो भी अपना इंटरनल चलता हो उतना पैसा सामने वाली बैंक को दे देती है। तो सपोज एग्जांपल ले लेते हैं, सौ करोड़ का एक बॉन्ड है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, एक्स वाई जेड बैंक ने या स्टेट बैंक ने सपोज एग्जांपल में आरबीआई को दिया, आरबीआई उनको सौ करोड़ वापस दे दी, ठीक है। यहाँ जो रेट ऑफ इंटरेस्ट एप्लीकेबल होगा यही कहलाएगा रेपो रेट, ठीक है, क्योंकि बैंक वो पैसा वापस करके वो बॉन्ड परचेज कर ले, क्योंकि बॉन्ड का वैल्यूएशन तो ज़्यादा है, यानी कि इंटरेस्ट जो उस पर लगेगा या जो मिलेगा वो तो ज़्यादा है ना, तो बैंक रीपर्चेस कर लेगी उस चीज़ को, इसलिए इसको रेपो बोला जाता है, रेपो रेट इसमें लिंक रहता है। अब ये ज़्यादातर यहाँ पे रेपो जो है ना, आप, आप डिटेल में देखिएगा ज़रूर, आप कंफ्यूज करेंगे मेरे को ऐसा लग रहा है, पर ठीक है, हमने अपना जो बिना बोर्ड का जो समझा सकते थे हमने समझाया। आप क्या करिएगा, आप इंटरनेट पर जाइएगा या यूट्यूब पर जाइएगा, रेपो या रिवर्स रेपो लिख के सर्च करेंगे, आपको कुछ ना कुछ कंटेंट मिलेगा, एक दो बार स्टडी करेंगे समझ जाएंगे। तो रेपो जो है वो हमेशा दो फैक्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें, कोलेट्रल के अगेंस्ट में मिलता है, दूसरा ये शॉर्ट टर्म बोरोइंग होता है, ठीक है, या हम बोल सकते हैं कि ये मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, क्योंकि मनी मार्केट मतलब शॉर्ट टर्म बोरोइंग। लेकिन अभी यहाँ पे क्या लिख रहा है, लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन, ठीक है, यानी कि ये जो शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट हमारा यूज होता था इसको ही लॉन्ग टर्म के लिए बढ़ा दिया गया है। और लॉन्ग टर्म कितना किया गया है, ये किया गया है तीन साल के लिए, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन जो, अच्छा नहीं, तीसरा क्वेश्चन बनेगा, ये पहला क्वेश्चन है, सॉरी ये दूसरा क्वेश्चन हमारा है और ये तीसरा क्वेश्चन है कि ये कितने साल के लिए इसको एल टी आर ओ को यूज किया गया, ये आएगा ही आएगा इसमें से एक क्वेश्चन, तो वो थ्री इयर्स के लिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट इसमें कुछ नहीं। अच्छा ये आरबीआई इशू करते हैं, इस तो पूछ सोचने वाली बात नहीं है, आप देखिएगा इसको अच्छे से डिटेल में, है ना। फिर भी आपको कोई डाउट हो आप कमेंट में पूछ सकते हो, या आप दूसरे यूट्यूब में अच्छे अच्छे चैनल्स हैं जो बनाए हैं, आप देखिएगा उस कंटेंट को। RBI nudges public sector bank. अच्छा ये, अच्छा ये एक और चीज़ पे कि ये क्यों निकाल रही है एल टी आर ओ, ला क्यों रही है, क्यों? मार्केट में क्राइसिस है। जब बैंक को सस्ते रेट पे लंबे समय के लिए पैसा मिलेगा तभी तो बैंक उस पैसे को आगे मार्केट में दे पाएगी, और वो पैसा मार्केट में जाएगा तभी तो मार्केट कंटिन्यू करेगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी चलती रहेंगी। नहीं तो लोगों के पास में तो पैसा ही नहीं है, और सस्ते रेट पे आएगा ये आठ नौ दस परसेंट के आस, उसके भी अंदर में पर्सनल लोन वगैरह जो मिलते वो मिलेंगे, जो बड़ी बड़ी बिजनेस है उनको और सस्ते रेट पे मिलेगा ताकि वो अपना बिजनेस कंटिन्यू कर सके, वापस से प्रोडक्ट बना सके, सस्ते रेट पे दे सके, इकोनॉमिक एक्टिविटी चलती रहे, ठीक है। अभी तो बहुत कुछ देखने को मिलेगा, ये इकोनॉमिक क्राइसिस जो कोरोना की वजह से है इसमें बहुत कुछ देखने को मिलेगा। इवन कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जो आप बोलते हैं कि हेलीकॉप्टर मनी वगैरह, कि अब आरबीआई पैसा छापेगी और बिजनेस यूनिट्स को देगी <clears throat> या गवर्नमेंट को देगी, वो भी देखने को हो सकता है मिल जाए, क्योंकि स्थिति ऐसी बन रही है। अभी तो एल टी आर ओ या जो एग्जिस्टिंग मेजर्स है उससे काम चल रहा है, ठीक है। देख लेते हैं, यहाँ कुछ बहुत काम का तो नहीं दिख रहा है। RBI nudges public sector bank to take step to increase credit growth, ये तो चाहती है आरबीआई, चाहती है कि बाजार में कर्ज बढ़े थोड़ा, मतलब लोगों को कर्ज आसानी से मिले। यहाँ कोई क्वेश्चन हमारे लिए खास नहीं बनता है। फैक्ट आप थोड़ा बहुत ये देख लीजिए कि बैंक रेट जो है वो डिक्लाइन कर गया है 8.5% पे जनवरी में, जो कि लास्ट ईयर 13.5% था। पीएसबी का मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक होती है, जैसे स्टेट बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, और कोई काम का क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। F M introduces bill that aims to prevent PMC like crisis. थोड़ा सा काम का है, एक दो चीज़ बात देख सकते हैं। पीएमसी लाइक क्राइसिस का मतलब क्या है, आपने देखा होगा अभी एक छोटी सी बैंक थी, छोटी सी बैंक मतलब कोऑपरेटिव बैंक, हालांकि कोऑपरेटिव बैंक्स में बड़ी बैंक थी, वो अपने कैटेगरी की सबसे बड़ी बैंक में से एक है, Punjab and Maharashtra cooperative bank limited. PMC bank वो फेल कर गया एक तरीके से। फेल इसलिए कर गया क्योंकि लगभग उसका ग्यारह हज़ार करोड़ का जो डिपॉजिट था वो आरबीआई के द्वारा ब्लॉक कर दिया गया, ठीक है, और उसके जो डिपॉजिटर थे वो पैसा निकाल नहीं पाए। और आप देखे होंगे, आपने टेलीविज़न पे देखा होगा, हर एक न्यूज़ चैनल पे पीएमसी पीएमसी चल रहा है तीन दिन से। तो एक दो छोटा सा पॉइंट अगर हम लोग उसको डिस्कस करें कि वो क्राइसिस क्यों हुआ, वो क्राइसिस इसलिए हुआ कि पीएमसी बैंक ने, जिनका डिपॉजिट जो है वो ग्यारह हज़ार करोड़ का था, ग्यारह हज़ार सात सौ, फैक्ट अभी दिमाग में नहीं है, उन्होंने छः हज़ार करोड़ का लोन जो है वो H D I L limited को दे रखा था, ठीक है, हाउसिंग डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड, शायद यही है, आप देखिएगा, आपको तो फैक्ट देखना है ना। मतलब ग्यारह हज़ार सात सौ करोड़ का उनका डिपॉजिट है, उनमें से उन्होंने छः हज़ार करोड़ का लोन एच डी आई एल को दे रखा था, ठीक है, जो कि परमिसिबल नहीं है, यानी कि दो तिहाई, ठीक है, परमिसिबल इतना ये, ये आरबीआई नहीं कहती कि आप इतना एक किसी को एक्सपोजर दे सकते हो। और हुआ ये कि H D I L fail कर गई, और जब H D I L fail कर गई तो पी एम सी का जो सारा पैसा एच डी I L के पास पड़ा है वो पैसा ब्लॉक हो गया। तो जब वो पैसा ही ब्लॉक हो गया तो भाई आ, हमारी पीएमसी कैसे दे पाएगी? पीएमसी का जो डेली ट्रांजेक्शन वो चल रहा है, क्योंकि एक हाथ से दो, एक हाथ से लो तो चलता है, तो इंटरनल पैसा सर्कुलेट कर रहा है, लेकिन जो मेजर पैसा है, अच्छा जैसे ये खबर मार्केट में आ गई कि H D F, H D L collapse कर गई है, वो क्राइसिस में आ गई है, तो जितने भी बड़े बड़े डिपॉजिटर थे <coughs> जिनको पता था कि एच डी आई एल में पीएमसी का पैसा, उन्होंने अपना पैसा विड्रॉ कर लिया और अचानक से लिक्विडिटी क्राइसिस आ गई पीएमसी में, तो पीएमसी के पास पैसा ही नहीं बचा जो अपने कस्टमर को देती, तो आरबीआई ने इसको अपने अंडर में लिया और जितने भी डिपॉजिटर थे उनको बोला कि आप थोड़ा पैसा निकालो, और उसके बाद जो हुआ आप टेलीविजन पे देख चुके हो। तो ऐसा आगे ना हो, ठीक है, उसके लिए इन्होंने बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट बिल 2020 लाया। इस पर कभी डिस्कस करेंगे आगे चल करके, लेकिन आपसे पेपर में पूछ सकते हैं कि भाई बिल कौन से बैंक के रेफरेंस में लाया गया था, तो पीएमसी बैंक। पीएमसी बैंक की सबसे बड़ी एक्सपोजर किस कंपनी में थी, तो एचडीआईएल में थी। एग्जैक्ट अमाउंट आपकी इच्छा हो तो आप कंफर्म कर सकते हैं, लेकिन रेयर है कि पेपर में पूछा जाए। अच्छा, यहाँ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छिपा है, cooperative bank are at present under the dual control, ठीक है, of registrar of cooperative society and RBI. एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा क्वेश्चन पूछ जाएगा। इसको गैप, इसको गैप कर देंगे, हटा देंगे यहाँ से, रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी को हटा देंगे, ब्लैंक कर देंगे, बोलेंगे चार ऑप्शन में कोई चूज करो, आरबीआई तो एक है ही, ठीक है, क्योंकि कोई बैंक है तो आरबीआई है। इसको देख लें, इसको देख लेंगे ना यहाँ से। Banking game changer get cabinet NOD to ten PSP, ठीक है, ये इतना कॉमन टॉपिक है ना, इस पर डिस्कस नहीं करना, ठीक है। ये बस याद रखिएगा कि एक अप्रैल से ये न्यूज़ में आया, इस तरीके से ये बैंक दस बैंक बचे बस। IMF World Bank to hold April meeting in virtual format, ये तो हमारे साथ चल रहा है, कोई इशू नहीं है, ये भी कोई क्वेश्चन नहीं निकलता। हाँ, एक आध क्वेश्चन यहाँ दिख रहा है मेरे को कि आईएमएफ के चीफ का नाम लिखा गया है क्रिस्टीना जॉर्जेवा, और वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट का नाम लिखा है डेविड मेलपास। क्वेश्चन एक मार्क्स का यहाँ, क्वेश्चन दो मार्क्स का यहाँ, ठीक है। तो एंड करते हैं इसको, ठीक है। डाउट हो, कुछ सजेशन हो तो आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कोई चेंजेस करने की आवश्यकता हो वही बताइएगा। थैंक्स।